सभी को मेरा नमस्कार। पिछले वीडियो में हम लोगों ने बात की थी कल्चर एंड पेडागॉजी पर। तो बातचीत के क्रम में वो बात कल्चरल Intelligence पर आकर रुकी थी और कल्चरल Intelligence को हम लोग पिछले वीडियो में बेहतर तरीके से एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे, पर वीडियो बहुत लंबा हो रहा था, इसलिए कल्चर, कल्चरल Intelligence को एक अलग वीडियो में समझाने की कोशिश कर रही हूँ। ओके, तो everybody knows I am Doctor Rashmi Singh, Assistant Professor in Department of Education in S S Khanna Girls Degree College, which is a constituent college of the University of Allahabad. And this is my email ID, rashmisingh23.lucknow@gmail.com. Okay, so let's start what cultural intelligence is, है ना? सांस्कृतिक बुद्धि से आप क्या समझते हैं, है ना? क्या समझते हैं? Cultural intelligence refers to an individual's capability to deal with culturally diverse situations effectively. पिछली बार भी हम लोगों ने ये बात की थी, लेकिन उसका एक्सप्लेनेशन नहीं बेहतर हो पाया, समय कम था। कल्चरल Intelligence वो Intelligence है, वो कैपेबिलिटी है किसी व्यक्ति की जिससे कि ये पता चले कि वो deal with culturally diverse situations, कि वो कल्चरली जो विभिन्न उसके सामने परिस्थितियाँ आती हैं जिसमें विभिन्न तरीके के कल्चर के लोग हैं, मल्टी कल्चरल सब लोग हैं, सबकी भाषाएँ अलग हैं, संस्कृतियाँ अलग हैं, वहाँ वो कितनी अच्छी तरीके से परफॉर्म कर सकता है, यही उसकी सांस्कृतिक बुद्धि है। क्यों आज के ज़माने में हम इसकी बात कर रहे हैं, इसकी बात आगे करेंगे। तो सीधी से शब्दों में हम इसको कैसे समझ सकते हैं कि cultural intelligence refers to an individual's capability, एक व्यक्ति की योग्यता है जिससे ये पता चले कि वो कितनी बढ़िया तरीके से डील कर सकता है जब उसको कल्चरली डाइवर्स सिचुएशंस मिलती है। इट इन्वॉल्व्स, ये इन्वॉल्व इसके अंदर क्या इसके अंतर्गत आता है, द कैपेबिलिटी, वो क्षमता डील इफेक्टिवली, जिससे कि ये पता चल सके वो कितनी प्रभावपूर्ण तरीके से डील करता है इनके साथ, विद पीपल, उन लोगों के साथ जो कि फ्रॉम डाइवर्स कल्चरल बैकग्राउंड्स हैं, है ना, जो दूसरे विभिन्न सांस्कृतिक जिनकी पृष्ठभूमि है, उन बहुत सारे लोगों के संग वो कितनी अच्छे तरीके से डील करता है। अगर वो अच्छी तरीके से डील कर लेता है, that means he और she is culturally intelligent, और अगर नहीं डील कर पाता है, that means ही और she does not possess cultural intelligence. Okay, अच्छा, कई जगह जब आप कल्चरल Intelligence को पढ़ेंगे तो कल्चरल Intelligence को CQ के समकक्ष रखा है, यानी कि उसको कल्चरल कोशेंट भी कहा जा रहा है इंटरचेंजेबली। हाँ, तो कल्चरल Intelligence और CQ is a globally recognized way of assessing and improving effectiveness.
for culturally diverse situations है ना? यानी कि CQ या कल्चरल Intelligence क्या है? ग्लोबली रिकॉग्नाइज्ड वे है, यानी कि पूरे वैश्विक तौर पर ये रिकॉग्नाइज कर लिया गया है, इसको पहचान मिल गई है, जिससे कि क्या किया जा सकता है? एसेस कर सकते हैं मतलब आकलन कर सकते हैं और इम्प्रूव यानी कि सुधार कर सकते हैं इफेक्टिवनेस में। प्रभावपूर्ण कैसे प्रभावी हो, क्या चीज़? तो हमको <coughs> सॉरी जब हमको कल्चरली डाइवर्स सिचुएशंस मिल रही हैं, है ना? हमको ऐसी सिचुएशन मिल रही है जहाँ पे डिफरेंट कल्चर के लोग हैं, डिफरेंट कल्चर को समझने वाले, उनकी भाषाएँ अलग है, उनकी संस्कृति अलग है, उनकी सोच अलग है, उनके एटीट्यूड्स अलग हैं, उनके लिए वैल्यूज अलग हैं, है ना? It measures, और ये क्या नापता है? The ability to effectively reach, वो क्षमता जिससे हम प्रभावपूर्ण तरीके से पहुँच सकते हैं across the chasm of cultural difference, जो ये सांस्कृतिक अंतर की खाई है उसको कितनी बढ़िया तरीके से हम फुलफिल कर सकते हैं, किस तरीके से, in ways that are loving and respectful, यानी कि प्रेमपूर्ण तरीके से, आदर सम्मान तरीके से, आदर और सम्मान के साथ हम कैसे उस खाई को बेहतर से बेहतर तरीके से भर सकते हैं ना। खाई मतलब अलग हो जाएगा ना, कोई रशियन है, कोई फ्रेंच है, कोई जापानीज है, कोई अमेरिकन है, कोई अफ्रीकन है, कोई इंडियन है, है ना, सबकी रेस अलग है, सबका कल्चर अलग है, तो हम सब में सोच का अंतर है, तो कैसे उस सोच के अंतर को पाटना है, कैसे वो जो खाई है उसके अंतर को हम प्रेमपूर्ण तरीके से और सम्मानजनक तरीके से पाट सकें। हम्म, ये साधारण शब्दों में कल्चरल Intelligence. ओके, फिर कल्चरल Intelligence के बारे में कौन किसने ज्यादा बात की है, किसकी बुक है जो बहुत फेमस हुई है? डेविड ए लिवरमोर। 2009 में इनकी किताब आई है कल्चरल Intelligence. किताब का वर्जन हो सकता है 2009, इसके पहले लिखी हो सकती है, इस सन में थोड़ा सा नहीं कह रही हूँ कि 2009 में आया। Cultural intelligence improving your CQ engage our multicultural world, यानी कि सांस्कृतिक बुद्धि और वो तरीके जिनसे हम सांस्कृतिक कोशेंट को अपने बढ़ा सकते हैं। क्यों? कि ये जो वर्ल्ड है जो मल्टीकल्चरल होता चला जा रहा है, संस्कृतियाँ बहु बहु संस्कृति के लोग हैं यहाँ पे, उनके संग आप कितनी बेहतर तरीके से इंगेज हो सकते हैं। अब ये बात जानने की, बताने की ज़रूरत नहीं, आप सब समझते हैं कि ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड है ना, हाँ, सब कम्युनिकेशन है, हमको ज़रूरी नहीं है हमको अमेरिका जाना लेकिन हमको वहाँ की संस्कृति पता है, है ना, सब संस्कृतियों का घालमेल है, या बहुत सारी संस्कृतियों के लोग एक जगह हैं, एक किसी बिजनेस फर्म में हैं, किसी कंपनी में हैं, किसी क्लासरूम में हैं, तो हम मल्टीकल्चरल वर्ल्ड में कैसे बेहतर से बेहतर तरीके से इंगेज कर सकते हैं अपने आप को, वही कल्चरल Intelligence है और जिसकी बात डेविड ए लिवरमोर ने की है।
ठीक है, ये इनकी एक किताब हुई है। फिर कल्चरल Intelligence थ्योरी किस थ्योरी पे बेस्ड है सांस्कृतिक बुद्धि? कहाँ से उद्भव हुआ, कहाँ से निकल कर आई, कब इसकी बात शुरू हुई, है ना? तो cultural intelligence theory draws from Sternberg and Determan's 1986 framework which proposes that intelligence has different loci within the person. अब कहाँ से इसका उद्भव हुआ, किसने इसकी बात की है, इसकी थ्योरी को लिया गया है कहाँ से? स्टर्नबर्ग सॉरी एंड डिटरमैन की थ्योरी जो कि 1986 में आई, वहाँ से लिया गया है, जो कि कहते हैं क्या, सॉरी, कि जो Intelligence है वो क्या है, intelligence has different loci within the person, यानी कि व्यक्ति के अंदर बहुत सारी सिचुएशंस, बहुत सारी लोकेशंस हैं जहाँ की Intelligence है, जैसे मेटाकॉग्निशन है ना, कॉग्निशन एंड मेंटल कैपेबिलिटीज। ये मेटाकॉग्निशन, कॉग्निशन और मेंटल कैपेबिलिटीज का लोकेशन कहाँ होगा? हेड में आपके, है ना, ब्रेन से सब कंट्रोल है, located within the head of the person as well as overt actions manifested in behavioural capabilities, है ना। कुछ तो दिमाग से चल रहा है, कुछ पे ब्रेन का कंट्रोल है। मेटाकॉग्निशन के बारे में भी बात करेंगे। मेटाकॉग्निशन ये एक ऐसा शब्द है, जब मैंने इसको पहली बार सुना तब से लेकर आज तक मतलब बहुत मुझे अपील करता है। क्यों? क्योंकि इसके बारे में आप नहीं जानते होंगे कई लोग, और कई लोग जानते भी होंगे। मेटाकॉग्निशन माने क्या होता है? कॉग्निशन माने क्या होता है? थिंकिंग ना, थिंकिंग से आप उसको कोरिलेट कर सकते हैं। और मेटाकॉग्निशन क्या है? थिंकिंग अबाउट थिंकिंग। ये इतना विशिष्ट मुझे लगा कि मुझे अब शुरू से बहुत पहले से मतलब याद रह गया, समझने में बहुत समय लगा, समझते समझते अब समझ में आया है, लेकिन पहले सिर्फ इतना थिंकिंग अबाउट थिंकिंग इतना स्पेशल था कि वो याद रह गया था। है तो मेटाकॉग्निशन यानी कि thinking, thinking about thinking, cognition मतलब थिंकिंग एंड मेंटल कैपेबिलिटीज, यानी कि सब जो मानसिक हमारी क्षमताएँ हैं उनका सेंटर कहाँ है? हेड में, हेड ऑफ द पर्सन, मनुष्य के मतलब मस्तिष्क में, as well as overt actions, और वो एक्शन जो दिख रहे हैं, मतलब ये तो दिख नहीं रहा है ना हम क्या सोच रहे हैं, हमारे दिमाग में क्या चल रहा है, लेकिन जो दिख रहा है उसका मैनिफेस्टेशन कहाँ है? बिहेवियरल कैपेबिलिटीज में। ये जो स्टर्नबर्ग और डिटरमैन की थ्योरी थी, different multiple loci of intelligence, वहाँ से कल्चरल Intelligence को ड्रॉ किया गया है, ठीक है। और आगे भी है इसमें क्या है, it builds on the growing interest in real world, ना, it builds on the growing interest in real world non academic intelligences. एक तो एकेडमिक Intelligence की बात हो जाती है जिसका, जिसके लिए हम लोग आईक्यू की बात करते हैं, वो धीरे धीरे अपना एक तरीके से सोच समझिए कि उसका कद छोटा होता जा रहा है, और दूसरे जो नॉन एकेडमिक इंटेलिजेंसेस हैं उनका कद बड़ा होता जा रहा है, जैसे कौन कौन सी, emotional intelligence and so and so on, है ना। तो ये कह रहे हैं focus on specific content domains, कि स्पेसिफिक कंटेंट पे निर्भर करती है, जिनका फोकस स्पेसिफिक कंटेंट पे, विशिष्ट विषय वस्तु पे, वो कौन कौन सी है? सोशल Intelligence. और हमको याद होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि सोशल Intelligence की बात आज नहीं की जा रही है, थॉर्नडाइक ने की थी 1937 में, ऑलमोस्ट 100 साल होने वाले हैं ना, दो हज़ार सत्ताईस, दो हज़ार सैंतीस आने में थोड़ा समय है, लेकिन तब भी ऑलमोस्ट 100 साल हो रहे हैं।
कहा गया है सोशल Intelligence की बात। और अब अभी भी हम फिर वहीं से सब वो इंटरपर्सनल, इंट्रापर्सनल और इमोशनल सबका सूत्र धार यहीं से निकल कर आता है। बहुत पुरानी बातें और वहाँ से तार जुड़ जुड़ के नई चीजें निकल कर आती हैं। फिर इमोशनल Intelligence की बात कब की गई? मेयर एंड सेलोवे ने उन्नीस सौ तिरानवे में की, ये तो बहुत लेट है। एंड प्रैक्टिकल Intelligence की बात स्टर्नबर्ग एंड वैगनर ने 2000 में की है। स्टर्नबर्ग की ट्राइआर्किक थ्योरी ऑफ Intelligence है, आपको जब आप Intelligence थ्योरी पढ़ेंगे तब आपको पता होगा, लीजिए वहाँ से। By focusing on a specific domain, namely intercultural settings. तो ये कह रहे हैं कि वो जब फोकस बढ़ रहा है, जब इंटरेस्ट बढ़ रहा है रियल वर्ल्ड का नॉन एकेडमिक इंटेलिजेंसेस में, यानी वो बुद्धि के क्षेत्र जो शिक्षा से नहीं जुड़े हुए हैं बल्कि स्पेसिफिक कंटेंट डोमेन से जुड़े हुए हैं, जैसे social intelligence, emotional intelligence, practical intelligence, उसी तरह से नया स्पेसिफिक डोमेन उन्होंने कौन सा ले लिया? इंटरकल्चरल सेटिंग्स का, वो कल्चरल Intelligence हो गया। और it is motivated by the practical reality of globalization, है ना। जो ग्लोबलाइजेशन की प्रैक्टिकल रियलिटी है, प्रैक्टिकल रियलिटी क्या है कि ग्लोबल विलेज है ना, एक छोटी सी जगह में बहुत सारे कल्चर और बहुत सारे संस्कृतियों को मानने वाले लोग होंगे, तो प्रैक्टिकल रियलिटी वो होगी कि हमको एक उनको जोड़ने के लिए एक सूत्र से, सूत्रपात उनका करने के लिए, उनसे मैक्सिमम उनका आउटपुट निकालने के लिए हमको कल्चरली इंटेलिजेंट होना पड़ेगा। तो कल्चरल Intelligence थ्योरी का हमको ओरिजिन कहाँ से मिलता है? स्टर्नबर्ग एंड डिटरमैन की 1986 की थ्योरी में, ठीक है। I think आप समझे थोड़ा सा इसको। फिर एसेंस ऑफ कल्चरल Intelligence है ना, इसका एकदम उसके एसेंस में क्या है, क्या है? To be able to understand and respond to different cultural situations without losing one's own identity. अगर एक लाइन में कहना चाहें कि कल्चरल Intelligence क्या है तो क्या है? Able to understand and respond, यानी कि हम समझेंगे और प्रतिक्रिया देंगे इसको, डिफरेंट कल्चरल सिचुएशंस को, वो विभिन्न सांस्कृतिक परिस्थितियाँ जो हमको मिलेंगी मल्टीकल्चरल वर्ल्ड में, लेकिन हमको अपनी आइडेंटिटी लूज नहीं करनी है, ये बहुत खास बात है। Without losing one's own identity, ये नहीं कि हम अपनी आइडेंटिटी खो के उनमें मिल जाएँ, हम उनको मिले, समझें, लेकिन अपनी आइडेंटिटी भी बनाए रखें। इट रिक्वायर्स, तो it requires not only understanding, इसके लिए सिर्फ समझ की जरूरत नहीं है, बल्कि किसकी जरूरत है? It requires motivation and capability, यानी कि हमको मोटिवेट भी होना है, जागरूक रहना है, अब हमारे अंदर अभी प्रेरित होना है हमको, एंड कैपेबिलिटी और योग्यता होनी चाहिए। अब इसके लिए रिस्पॉन्ड अप्रोप्रिएटली, यानी कि कब किस परिस्थिति में हमको क्या प्रतिक्रिया देनी है, इसके लिए हमको अभिप्रेरित होना होगा और हमारे पास अंदर योग्यता होनी होगी वैसी, ठीक है। तो तीन एसेंस है इसके मेन, कौन कौन से, इसकी बात हम लोगों ने पिछले वीडियो में बस थोड़ा सा इसके बारे में डिस्कस हुआ था। पहला पॉइंट ये है कि हमको कल्चरल नॉलेज होनी चाहिए, दूसरा माइंडफुलनेस होना चाहिए हमारे पास, और तीसरा हमारे पास बिहेवियरल स्किल्स होना चाहिए। पहले हम नॉलेज या ज्ञान लेंगे, फिर माइंडफुलनेस हम प्रैक्टिस करेंगे और फिर हम बिहेवियरल स्किल्स को एग्जीक्यूट करेंगे। ये मैंने लिखा है अगले में, हम्म, ये कल्चरल नॉलेज कल्चरल नॉलेज का क्या मतलब? It involves the knowledge to understand cross cultural phenomena यानी कि हमको सिर्फ़ दूसरे कल्चर को जानना नहीं है, बल्कि ये भी समझना है कि जब दो कल्चर एक साथ आएँगे, है ना? आ, कुछ प्रिजुडिस हो सकता है उनका अपने दूसरे कल्चर के लिए, कुछ उनके संग कुछ मतलब विवाद हो सकता है, कुछ विस्फोट की स्थिति हो सकती है, कुछ मिसकम्युनिकेशन हो सकता है। तो हमको किस तरह से क्रॉस कल्चरल फेनोमेना को भी समझना है ना? तो ये और उससे भी एक स्टेप अहेड बात हो जाती है। सिर्फ़ कल्चर को नहीं समझना है, क्रॉस कल्चरल फेनोमेना को भी समझना है। फिर माइंडफुलनेस में क्या करना है हमको? मीन्स या माइंडफुलनेस है क्या? माइंडफुलनेस से हम यहाँ क्या तात्पर्य है? Means of observing and understanding cultural meanings, यानी हमको वो तरीके पता होने चाहिए जिससे हम सांस्कृतिक अर्थों का का प्रेक्षण भी कर सकें और उनको समझ भी सकें। पहले हम ज्ञान लें, फिर समझें और फिर क्या करें, एग्जीक्यूट करें। कल मैंने पिछले वीडियो में भी बात की थी, ये किस किसके हम इसको पैरेलल कर सकते हैं, नॉलेज को कॉग्निशन से, माइंडफुलनेस को अफेक्शन से और बिहेवियरल स्किल को साइकोमोटर से। यानी कि ये जो तीन डोमेन हमारे हो जाते हैं टीचिंग लर्निंग के, उसी से हो गया ना cognitive, affective and psychomotor. Cognitive में हम सम, जानेंगे, माइंडफुलनेस में समझेंगे और बिहेवियरल स्किल्स में एग्जीक्यूट करेंगे। वही कह रहा है, क्या कह रहा है बिहेवियरल बिहेवियरल स्किल्स में? बीइंग एक्चुअली इंटेलिजेंट मींस अगर हम वाकई हमको अपने आप को शो करना है कि हाँ हम कल्चरली इंटेलिजेंट हैं या एक्चुअली हम होना चाहते हैं, तो हमको क्या करना होगा? Developing a repertoire of skilled behaviours. हमको कौशल जो होना चाहिए, व्यवहार कौशल सीखना होगा किसका? Knowing the appropriate context to use each one, ताकि हमको पता हो कि किस कंटेक्स्ट में हमको कौन सी स्किल यूज करनी है बिहेवियरल, है ना। फिर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ CQ, कौन सी विशेषताएँ हैं जो कल्चरल कोशेंट को विशिष्ट बनाती हैं? कौन कौन सी हैं? Four main characteristics. First one is drive, second one is knowledge, third one is strategy and fourth one is action. और सब चूँकि CQ की कैरेक्टरिस्टिक है तो CQ drive, CQ knowledge, CQ strategy, CQ action हो गया है ना। तो हम इसको ड्राइव, नॉलेज, स्ट्रेटजी, एक्शन को समझना है। ड्राइव क्या है? ड्राइव का मतलब कहते हैं ना ड्राइव, ड्राइवर चलाना, हमको कौन चलाएगा? हमारा मोटिवेशन, है ना। हम मोटिवेट हों, सबसे पहली इसकी खास बात है। इसके लिए मोटिवेट हो? To learn and adapt cross culturally, कि हम ये मोटिवेट हो सकें कि हम सीखेंगे और अडेप्ट कर लेंगे, अनुकूलित हो जाएँगे। कब? हमको क्रॉस कल्चरल कोई एनवायरनमेंट मिलेगा। तो सबसे पहले वो ड्राइव अंदर से आनी चाहिए। हम्म सॉरी फिर नॉलेज फिर ज्ञान ज्ञान में क्या होगा? Knowledge and understanding of how cultures differ from one another हमको ये पता होना चाहिए, ये समझ होनी चाहिए कि कैसे दो कल्चर एक दूसरे से सिमिलर हैं, कहाँ वो डिफर करते हैं, कहाँ मतलब सांस्कृतिक अंतर है उनमें, है ना? हाँ भाषागत इस तरीके का है कि भाषा ही ऐसी और हमें लगता है कि नहीं वो हमारा अपमान कर रहे हैं, लेकिन हमको पता होना चाहिए नहीं उस वहाँ के लोग वैसे ही बोलते ही हैं, वो अपमान नहीं कर रहे हैं। तो ये सारी समझ, ये सारा ज्ञान CQ नॉलेज में आ जाएगा। फिर CQ स्ट्रैटेजी का मतलब हम कौन सी तकनीक, कौन सी आप व्यूह रचना की यहाँ बात कर रहे हैं? Ability to use your cultural understanding to develop plans on how to effectively function in cross cultural situations. यानी कि आपको ड्राइव थी आपके अंदर, आप मोटिवेट हो गए जानने के लिए, फिर आप जान भी गए, फिर आप प्लानिंग करेंगे जानने के बाद, है ना, कि हम कब कैसे क्रॉस कल्चरल सिचुएशंस में इफेक्टिवली फंक्शन कर सके, इसकी समझ ही क्या है, इसकी प्लानिंग ही क्या है, स्ट्रेटजी। फिर एक्शन एग्जीक्यूट कर देंगे, understanding of when and how to adapt your behaviour for different cultural situation, है ना। जैसे वो पीछे बात की उसी तरह से ड्राइव नॉलेज स्ट्रेटेजी के बाद अंतिम जो स्टेप होगा वो एक्शन होगा, अंतिम जो स्टेप होगा वो एग्जीक्यूशन होगा, ठीक है। फिर उसके बाद कैरेक्टरिस्टिक्स हो गया, अब dimensions of CQ. Dimensions of CQ क्या कल्चरल क्वोशेंट के चार मेन डायमेंशंस हैं। कौन कौन से? Cognitive CQ, metacognitive CQ, motivational CQ और बिहेवियरल CQ। यहाँ भी देखो अंत में क्या आया निकल के, बिहेव, यानी कि वो जो परिलक्षित होना है, वो जो आप जिसको प्रेक्षित आप कर पाएंगे, जिसको आप ऑब्जर्व कर पाएंगे या जो आप एग्जीक्यूट करेंगे। कॉग्निटिव CQ का क्या मतलब? दिमाग की बात आ गई, ब्रेन की बात आ गई, मेंटल फंक्शनिंग की बात आ गई, तभी तो कॉग्निशन आया। फिर मेटाकॉग्निशन, अभी बात की थी, मेटाकॉग्निशन मीन्स क्या है? थिंकिंग अबाउट थिंकिंग। अभी इसके, इसके ये से समझ में आ जाएगा आपको जो लिखा हुआ है। फिर मोटिवेशनल के मतलब हम विल हो हमारे पास, और बिहेवियरल का मतलब हम बिहेव करें प्रॉपर। तो कॉग्निटिव CQ में क्या है? It includes knowledge about rules and norms of a particular culture. आसान है कि हम पहले तो जाने ना, पहले हमको ज्ञान लें हम कि जो दूसरा कल्चर है, कोई विशिष्ट कल्चर है जिससे हमको, जिसके साथ हमको उठना बैठना है, डील करना है, तो उसके हमको नियम और नॉर्म्स तो पता हो ना, तो हमारा काम चलेगा। यानी कि हम मान लीजिए कोई ऐसा कल्चरल ग्रुप में हिस्सा बन गए जहाँ का नॉर्म्स था कि ये बिल्कुल उसके लिए प्रोहिबिटेड है और आपने वही कर दिया, तब तो एकदम बात बिगड़ जाएगी ना। इसलिए सबसे पहले आप रूल्स एंड नॉर्म्स जानिए जो दूसरा पर्टिकुलर कल्चर है। फिर उसके बाद ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, meta cognitive, thinking about thinking है ना, सोचना है क्या कि सोचना कैसे है। It covers the ability to learn and to correctly add और replace your cultural knowledge wherever it may be incomplete or just wrong.
मतलब हमको ये सोचना है कि जो हम सोच रहे हैं वो सही है कि गलत है, और अगर हमको गलत है तो हम उसको मॉडिफाई कर लें, अडेप्ट कर लें, चेंज कर लें, डिस्कार्ड कर दें, है ना। जैसे समझिए, it covers the ability to learn and to correctly add, यानी कि हमको या तो सीखना पड़ेगा या हमको सुधार करना पड़ेगा या क्या करना पड़ेगा, रिप्लेस करना पड़ेगा हमारी कल्चरल नॉलेज को, अगर wherever it may be incomplete, या तो वो अगर अपूर्ण हो या जस्ट रॉन्ग या गलत हो, है ना। Without it cognition can not be properly acquired, बिना इसके कॉग्निशन नहीं हो सकता। यानी कि हम पहले जाने, फिर हम ये जान लें कि जो जाने वो सही जाने की नहीं, हम्म, और अगर नहीं जाने तो उसमें सुधार कर लें। फिर उसके बाद ये आसान है मोटिवेशनल CQ, ये क्या कह रहा है, includes the will to leave familiar patterns of behavior behind in order to get entirely immersed in new situations। यानी कि हमारे अंदर ये विल तो होनी चाहिए कि हाँ हमको, मान लीजिए हमारी जॉब से हमको कोई ऐसा ऑफर मिला है, हम बाहर जाकर सेटल हों, या हमको कोई प्रोजेक्ट मिला है जिसमें हमको छः महीने के लिए, दो साल के लिए बाहर जाना है, तो हम कई लोगों में विल ही नहीं होगी, नहीं नहीं हम यहाँ से कैसे जाएंगे, हम अडेप्ट कैसे करेंगे, हम सर्वाइव कैसे करेंगे, हम खाएंगे क्या, हम रहेंगे कैसे, हम दूसरे लोगों से बातचीत कैसे करेंगे। तब तो क्या है, आप कल्चरली इंटेलिजेंट नहीं है, क्या कर रहे हैं आप, लॉस कर रहे हैं ना। आपको एक अपॉर्चुनिटी मिली थी, आप नहीं जाएंगे, आपका कलीग चला जाएगा, उसका इन्हेंसमेंट हो जाएगा, उसका सीवी इनरिच हो जाएगा आपसे ज़्यादा, है ना। इसीलिए आपको कल्चरली कल्चरल Intelligence की ज़रूरत है। क्यों? क्योंकि जॉब हमारी हमको अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करती है, समय की मांग है कि आप बाहर जाएं लेक्चर देने और बाहर के लोग लेक्चर देने आपके यहाँ आएँ, टीचर्स का आदान प्रदान हो, स्टूडेंट्स का, फैकल्टी का एक्सचेंज हो, स्टूडेंट्स का एक्सचेंज हो, तो कल्चर तो जानना ही पड़ेगा दूसरा। जब हम ग्लोकलाइजेशन की बात करते हैं, not globalisation, glocalisation की बात हो रही है, है ना, इसका भी आगे जिक्र है। वेल एंड लास्ट में क्या है, behavioural CQ. In order to truly approach new culture, culturally intelligent people have to change their behaviour. Means वही बात हो गई ना जो डार्विन ने कितने साल पहले की, सर्वाइवल ऑफ the fittest, वही सर्वाइव करेगा जो फिटेस्ट हो, और फिटेस्ट कौन होगा, जो अडेप्ट कर लेगा। कहा जाता है ना कि जब आंधी आती है तो जो लचीले पेड़ हैं वो रह जाते हैं, और जो एकदम लचीली शाखाएं हैं वो रह जाती हैं, और जो कठोर वृक्ष होते हैं वो टूट जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो रिजिड होते हैं, वो रेजिस्ट करते हैं उनके संग, और जो शाखा होती है वो जिस दिशा में हवा जाती है उस दिशा में मुड़ जाती है, बच जाती है। हमको भी क्या होना है, रिजिड नहीं होना है, फ्लेक्सिबल होना है। फ्लेक्सिबल होने के लिए हमको अपनी वो जो शेल है उसको तोड़ना है, बाहर निकलना है, डिफरेंट कल्चर्स के संग एडेप्टेशन सीखना है, ये समय की मांग है, ठीक है। और फिर क्यों इतनी बातचीत हमने की, importance of CQ, cultural quotient की ज़रूरत क्या है। हाँ, हम थोड़ा सा Education से निकल कर आपको आगे बताते हैं दूसरी फील्ड का example. With the increase of emerging markets, आप जान रहे हैं ना कितना हमारा ये वैश्विक बाजार है, सब एक देश का सामान दूसरे देश में बेचा जाता है, धड़ल्ले से बिकता है। आपको पता होगा जो लड़कियाँ हैं स्पेशली उनको, कि जितना हमारा कॉस्मेटिक्स का सामान आता है मेनली फ्रेंच वो होता है ना, क्योंकि जो पेरिस है वो सबसे बड़ा बाजार है फैशन और ये सारा जितना कॉस्मेटिक्स है, हम आराम से यूज़ करते हैं उसको, करते हैं ना। तो उनको पता होना चाहिए ना कि इंडियन मार्केट की डिमांड क्या है, और इंडियन मार्केट तो इतना बड़ा है कि उसकी डिमांड के बिना तो वो चल ही नहीं पाएँगे। तो culturally intelligent people they have, must have, अभी तो उनका काम चल रहा है। ये तो हुई कॉस्मेटिक्स की बात। एक नाम जो बहुत आसान है, जो बहुत पॉपुलर है, सबने सुना है, क्या है, इसको पहले सुन लीजिए। With increase of emerging markets, businesses are being forced to make their international products adaptable to different local cultures in which they are sold, है ना। कि ये इंटरनेशनल प्रोडक्ट पे दबाव है कि वो अपने आप को अनुकूलित करके और जहाँ जहाँ उनको जिस जिस देश में अपना सामान बेचना उस डिफरेंट लोकल कल्चर के हिसाब से वो मोल्ड करते हैं अपने आप को, तभी तो सोल्ड होंगे, तभी बेचे जाएँगे, तभी उनकी मांग होगी। This process is called glocalization, यानी कि ग्लोबल प्लस लोकल मिलाकर बन गया। And in order to implement this, और इसको फलीभूत करने के लिए इट इज नेसेसरी, ये अति आवश्यक है क्या, बिजनेसेस हैव कल्चरल इंटेलिजेंस। इसका मतलब ना उनके पास कल्चरल इंटेलिजेंट पीपल है, वो लोग इस काम करते हैं, इस थ्योरी को समझते हैं और इसकी इंपॉर्टेंस को जानते हैं। सबसे आप इसका खास एग्जाम्पल देखिए, मैकडी, सबने नाम सुना है ना, मैकडी का बर्गर तो सबने खाया है, कोई ऐसा नहीं होगा ना जिसने नहीं खाया। सस्ते से लेकर महँगा तक मिलता है, आलू वाला सस्ता मिल जाता है ना, सभी खा लेते हैं उसको। तो McD's Corp is the world's largest restaurant chain and it operates in 119 different countries. सोचिए 119 विभिन्न देशों में इसका ये चेन है। इसका मतलब कि इतने देशों के कल्चर और उनकी क्या रग है, क्या दुखती रग है, किस चीज़ की वो इम्पोर्टेंस देते हैं, किसको वो अच्छा नहीं समझते, और सब जगह ही चल रहा है। जैसे अगर इंडिया में मैकडी चल रहा है, इसका मतलब जो उनका मेन्यू कार्ड है उसमें उन्होंने बहुत सारा वेजिटेरियन आइटम उसमें रखा हुआ। क्यों? क्योंकि जानते हैं कि एक बहुत बड़ा परसेंटेज यहाँ पे है जो कि वेजिटेरियन बर्गर की डिमांड करेगा या जितने भी आइटम्स होते हैं इनके, है ना। ये है कल्चरल इंटेलिजेंस। इंटेलिजेंस आपको समझना होगा दूसरे कल्चर को, तभी आप सर्वाइव कर पाएँगे। और एजुकेशन की फील्ड में, in educational sector it is important to enhance the academic achievement of students of different cultures in a common setting, है ना। इसलिए कल्चरल इंटेलिजेंस ज़रूरी है, इसलिए हमको कल्चरली इंटेलिजेंट होना है, इसलिए हमको कल्चर को समझना है, इसलिए हमको अपनी बाउंड्रीज को ब्रेक करना है, अपने आप को अडेप्ट बना, अडेप्ट करना है, फ्लेक्सिबल बनाना है, है ना। ये सारा कुछ culture intelligence, culturally intelligence, culturally intelligent होने के लिए ज़रूरी है। तो पिछले वीडियो में समय की कमी थी, वीडियो बहुत लंबा हो रहा था, तो हम लोग कल्चरल इंटेलिजेंस वाले पोर्शन को उतने अच्छे तरीके से नहीं समझ पाए थे, लेकिन वो शिकायत इस वीडियो में दूर हो गई होगी, है ना। तो this is cultural intelligence. Okay, thank you, thank you all my viewers. Okay.